अगर कोई किसी को मार देगा तो उसके बदले उसका भी मौत का सज़ा होगा। Hi everyone, welcome to back another video. अगर आप सऊदी, दुबई, कतर, बहरीन किसी भी मुल्क में नए आए हो या आना चाहते हो, आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। यहाँ आने के बाद क्या-क्या गलती करने से आप लोगों को बहुत बड़ा जुर्माना हो सकता है। अगर आप सोशल प्लेटफॉर्म यूज़ करते हो, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, कुछ भी, उसमें अगर कुछ आप लोग गलत ट्वीट करते हो तो उसके लिए भी बड़ा जुर्माना होता है। यहाँ से आपको टर्मिनेट भी कर सकता है और आपको जेल भी हो सकता है, बड़ा जुर्माना भी हो सकता है। किन किन चीज़ आप लोगों को नहीं करना चाहिए तो आज के वीडियो में फुल डिटेल्स में बताएंगे। वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो डाले सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो सबसे पहले जो भाई नया आए हो या आना चाहते हो सऊदी अरब में, नया आने के बाद आप लोगों का अकामा नहीं बनता है तो आप कहीं बाहर जाइएगा तो आप अपना पासपोर्ट लेके ज़रूर जाइएगा। अगर बाहर में पुलिस कहीं चेक करता है तो आपका पासपोर्ट दिखाते हो तो आपको छोड़ देगा। अगर तीन महीना हो जाता है, तीन महीना हो जाने के बाद आपका जो कपिल है आपका अकामा बनाता है, तो आप बाहर में कहीं जाइएगा तो आपका अकामा लेके जाइएगा। अभी डिजिटल हो गया है, अगर आप रजिस्ट्रेशन करते हो अफसर में जाके, अफसर का जो ऐप्स है उस ऐप्स में आपका डिजिटल लाइसेंस और डिजिटल अकामा भी होता है। उसको अगर फ़ोन में आप अपलोड करके रखते हो तो उसमें अगर अकामा लेके नहीं जाते हो, भूल जाते हो, तो वो भी आप पुलिस को दिखा देते हो तो आपको छोड़ देगा। अगर वो भी आपका मोबाइल में नहीं है, अकामा भी आपका पास नहीं है, तो पुलिस वाला अगर आपको चेक करता है, चेकिंग में अगर आपको पकड़ता है तो आपका दो हज़ार रियाल मुखालफा आएगा। मुखालफा मतलब फ़ाइन आएगा। तो कहीं भी अगर बाहर आपको निकलना है, सबसे पहले ये आपका आईडी लेके निकलना है। आईडी नहीं बना है तो आपका पासपोर्ट जो है वो लेके निकलना है। सऊदी अरब में अगर आप रहते हो तो जिस काम के लिए आए हो आप सिर्फ उसी काम में फोकस करना, दूसरा कुछ काम नहीं करना। हम लोगों के मुल्क जैसा नहीं है कि कुछ भी कर लो यहाँ पे कोई बचाने वाला है, लेकिन यहाँ पे अगर आप कुछ भी करते हो, गलती करते हो तो आपको कोई नहीं बचा सकता, आपको जेल या जुर्माना या उस देश से टर्मिनेट कर देगा। सऊदी अरब, दुबई, कतर, बहरीन किसी भी Gulf कंट्री में सबका कानून एक बराबर है। यहाँ पे आके आप किसी के साथ लड़ाई नहीं करना। दोस्त वगैरह होता है, कोई होता है, अगर कोई बंदा कुछ भी करता है रास्ता में, अगर कुछ भी आपका गलती होता है, क्या हाथापाई नहीं करना किसी से, किसी से लड़ाई नहीं करना अपना मुल्क जैसा। अगर किसी से लड़ाई करते हो, कुछ भी करते हो तो पुलिस वाला आपको पकड़ के ले जाएगा, आपका जेल और जुर्माना दोनों हो सकता है।
तो अगर कुछ किसी से लफड़ा भी होता है, कोई कुछ बोल भी देता है, आपको उस चीज़ में ध्यान नहीं देना है। यहाँ जिस काम के लिए आए हो उसी काम को आपको फोकस करना है। अगर कहीं पे आपको जाना है तो आपको कफील को बता के ही जाना है। कफील को नहीं बता के जाते हो तो अगर किसी जगह में जाके चेकिंग में पकड़ता है कुछ भी चीज़ के लिए तो कफील आपको बोलेगा कि जो बाहर गया था, कहीं गए थे तो हमको क्यों नहीं बता के गए थे, तो आपको बताना ज़रूरी है कहीं पे जाते हो तो। ये सारे चीज़ में आप लोग ध्यान दीजिएगा। सऊदी अरब में अगर रहते हो आप, मोबाइल में आप सोशल मीडिया यूज़ करते हो, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट, कुछ भी चीज़ आपको सोशल मीडिया यूज़ करते हो तो आप लोग न्यूज़ में सुने होंगे सऊदी, दुबई, कतर, बहरीन बहुत बंदा को बाहर निकाल दिया है, इस देश से टर्मिनेट कर दिया है कि अब हम लोगों का मुल्क में हिंदू मुस्लिम का बात होता रहता है, इससे लड़ाई उससे झगड़ा होता रहता है। आप लोगों का दोस्त वगैरह अगर कोई बंदा आपका सोशल मीडिया में ट्वीट करता है तो उसको आपको लाइक नहीं करना, उसको आपको शेयर नहीं करना। अगर आप सोचते हो तो मेरा अकाउंट जो है इंडिया में बनाया था तो सऊदी में मैं उसको पोस्ट करूँ तो मेरा क्या होगा, जी नहीं सर, ऐसा नहीं है। अगर आप किसी भी चीज़ को यूज़ करते हो, जिस देश में रहते हो उस देश का, देश का आप सर्वर यूज़ करते हो तो उन लोगों को सबको, उन देश का सबको जो लोग डेटा कलेक्ट करता है सबको पता रहता है कि आप सोशल मीडिया में क्या काम कर रहे हो, गलत कर रहे हो या सही कर रहे हो। तो ये सारा चीज़ नहीं करना है। बहुत बंदा को, जैसे हम लोगों का मुल्क में अभी हिंदू मुस्लिम हो रहा था कुछ दिन पहले, तो बहुत बंदा ऐसे ट्वीट किया था, कुवैत, दुबई, कतर, बहरीन, बहुत बंदा को ऐसे पकड़ पकड़ के निकलते हैं उन लोगों को लाइफ टाइम तक, लाइफ टाइम तक वो लोग बैंड है, वो लाइफ टाइम तक नहीं आ सकता। तो अगर आप किसी Gulf county में रहते हो, गलती से भी ये मत, कुछ भी मत कीजिएगा। अगर कोई दोस्त वगैरह आपको कुछ शेयर करता है, कुछ भी करता है, तो उसको आप इग्नोर करके चलिए, उसको डिलीट कर दीजिए जितना हो सके। अगर किसी कोई बंदा गलती करता है, गलती में आपको कुछ भेजता है, ये सारी चीज़ से दूर रहिए। कहीं पे भी रास्ता में जाते हुए देखिए किसी के झगड़ा हो रहा है तो उस जगह में आपको नहीं जाना है। किसी के साथ कुछ भी हो जाए आपको झगड़ा यहाँ पे नहीं करना है। आप रास्ता में जाके वो देखते हो, अगर गाड़ी चलाते हो, आप ड्राइवर हो, रास्ता में यहाँ पे अगर एक्सीडेंट भी हो जाता है तो आपको कोई कुछ नहीं बोलेगा। हम लोगों का मुल्क जैसे कोई आके मारेगा नहीं। जो भी कुछ होगा, यहाँ गलती होगा तो पुलिस वाला को आपको फ़ोन करना है, पुलिस वाला आके आपको जो भी कुछ है पुलिस वाला डिस्कस करेगा। यहाँ पे पब्लिक कुछ भी नहीं कर सकता। किसी भी मॉल में जाके, कहीं भी जाके आप झगड़ा नहीं कर सकते हो। आप लोग बहुत वीडियो देखते हो कि न्यूज़ वाला में कि कोई शॉपिंग मॉल में जाकर कोई अजनबी झगड़ा कर लिया, किसी को मार दिया, फिर पुलिस वाला आकर उठा के उनको ले गया, बड़ा जुर्माना होगा, अगर ज़्यादा गलती होगा तो आपको इस देश से टर्मिनेट कर देगा। तो भाई जो भी भाई बाहर मुल्क में आए हो या आना चाहते हो, किसी भी चीज़, किसी भी लफड़ा में आपको नहीं पड़ना है। हम लोग सिर्फ यहाँ काम के लिए आए हैं, अपना रोजी रोटी के लिए आए हैं, उसी चीज़ में हम लोगों को ध्यान देना है। किसी का कुछ भी हो जाए उस पर हमको ध्यान नहीं देना है। यहाँ का जो बाहर मुल्क का जो कानून है, गल्फ का जो कानून है, बहुत हार्ड है। यहाँ पे अगर आप चोरी करते हो, अगर आपको चोरी करते हुए पकड़ लेता है कोई बंदा, आपके ऊपर चार बंदा गवाही दे देगा तो आपका हाथ काट लिया जाएगा चोरी करने में।
अगर आप किसी को लड़की को छेड़छाड़ करते हो तो उसका भी बड़ा जुर्माना होगा। यहाँ पे छेड़छाड़ तो दूर की बात है, अगर आप व्हाट्सएप में किसी को भी हार्ट वाला जो लोगो होता है, लाभ वाला जो लोगो होता है, उसको अगर भेजते हो किसी को, अगर उसमें उसको दिक्कत होता है तो आपको पचास हज़ार रियाल जुर्माना होगा और जेल भी होगा। तो मान लीजिए अगर व्हाट्सएप में कोई बंदा कुछ भेजता है, उसके लिए अगर कानून ऐसा होगा तो यहाँ पे बड़ा गलती करने पे तो आपको ऊपर क्या हो सकता है, ये थोड़ा सोचिए। हम लोग काम के लिए आए हैं, सिर्फ काम से मतलब रखना ही चाहिए। दोस्त वगैरह यहाँ आके ज़्यादा मत बनाइएगा। कुछ दोस्त बनाया जिन लोगों को आप अपना मुल्क में पहचानते नहीं हो, यहाँ पे आके कुछ दोस्ती बनाया, वो बंदा यहाँ पे कुछ गलती कर देता है, आपको भी पुलिस वाला ले जा सकता है। तो यहाँ पे दोस्त वगैरह भी आपको इतना नहीं करना है। अगर आपका जान पहचान का कोई है, उन लोगों से दोस्ती वगैरह रखिए, ज़्यादा बंदा से यहाँ पे ये दोस्ती मत कीजिएगा, काम से मतलब रखिएगा। रास्ते में आप जाते हो तो किसी जगह में आपको मोबाइल उठा के डायरेक्ट वीडियो नहीं बनाना है। मैं एक वीडियो बना के एक फ़ोटो उठा के फेसबुक में दे दूँ, यहाँ किसी का बिना परमिशन में किसी का वीडियो आप नहीं बना सकते हो। किसी शॉपिंग मॉल में जाके भी आप वीडियो नहीं बना सकते हो किसी का बिना परमिशन में। तो परमिशन आपको लेना है, परमिशन लेने के बाद ही आप वीडियो बना सकते हो, फ़ोटो उठा सकते हो। जैसे हम लोगों का मुल्क में हम लोग क्या करते हैं, किसी जगह में हम लोग घूमने जाते हैं तो मोबाइल उठा के वीडियो बनाना शुरू कर देते हैं कि यहाँ का लोकेशन क्या है, लड़की लड़का जा रहा है, किसी शॉपिंग मॉल में बहुत बंदा है, वहाँ पे जाके वीडियो बना लिया। तो यहाँ पे आप लोग ऐसा नहीं कर सकते हो। अगर आप वीडियो बनाना चाहते हो किसी जगह का, किसी शॉपिंग मॉल का, तो वहाँ पे बंदा जो है उनसे सिक्योरिटी से परमिशन ले लीजिए कि मैं यहाँ पे वीडियो बनाना चाहता हूँ, वीडियो बनाना अलाउड है या नहीं। हर जगह में यहाँ पे कैमरा लगा हुआ है, सुपर मार्केट हो, किसी मार्केट हो, हर जगह में कैमरा लगा हुआ है। अगर आप कुछ गलती भी कर देते हो तो कैमरा में आप पकड़ जाइएगा। अगर आप ड्राइवर हो, किसी जगह में गाड़ी पार्किंग करते हो, गलत जगह में गाड़ी पार्किंग करते हो, या किसी का गाड़ी में एक्सीडेंट कर देते हो, थोड़ा सा धक्का लगा के आप चला जाते हो, लेकिन हर पार्किंग में कैमरा है, वो कैमरा से आपको पकड़ लेगा। फिर आपका गाड़ी का जो नंबर प्लेट है, नंबर प्लेट देख के आपका कपिल से कांटेक्ट करके, आपसे कांटेक्ट करके वो सारे फाइन आएगा। यहाँ पे गलती करके आप नहीं बच सकते हो। यहाँ पे जो यहाँ पे अगर कोई गलत करता है, कोई बंदा अगर किसी को मर्डर करता है, किसी को जान से मार देता है, तो यहाँ का जो सज़ा है, जान से मारने का मतलब आपको बहुत बड़ा सज़ा होगा, मौत के मतलब मौत मिलता है। अगर कोई बंदा किसी को मार देता है तो उनको भी मौत का सज़ा मिलेगा। न्यूज़ में कोई कभी-कभी आप लोगों को पता चलता है कि इंडियन बंदा किसी को मार दिया, पाकिस्तान बंदा किसी को मार दिया, क्या कोई बंदा किसी को मार दिया। यहाँ कोई किसी को मार नहीं सकता। अगर कोई किसी को मार देगा तो उसके बदले उसका भी मौत का सज़ा होगा, उसका गला काट दिया जाएगा। तो यहाँ का कानून बहुत सख्त है भाई। जो भी भाई यहाँ पे आइएगा, अपना काम से मतलब रखिएगा, काम से ही आपको मतलब रखना है।
तो कुछ भी नहीं गलती करना है। सोशल मीडिया में काम कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, किसी भी पब्लिक प्लेस में आपको फ़ोन उठा के वीडियो नहीं बनाना है। कहीं पे अगर एक्सीडेंट होता है उस जगह का भी आपको वीडियो नहीं बनाना है, फ़ोटो नहीं शूट करना है, या कोई बंदा आपके ऊपर रिपोर्ट कर देता है तो आपका ऊपर बड़ा जुर्माना होगा, आपका जेल भी होगा और इस देश से टर्मिनेट कर देगा। इस देश से अगर आपको टर्मिनेट कर देगा तो आप लाइफ टाइम इस देश में नहीं आ सकते हो। तो जो भी भाई सऊदी, दुबई, कतर, बहरीन किसी भी मुल्क में नया आए हो या आना चाहते हो, ये सारे चीज़ आप लोगों को जान लेना ज़रूरी है कि कौन सा जुर्म करने से कितना फ़ाइन होगा, क्या चीज़ हम लोगों को करना चाहिए, क्या चीज़ नहीं करना चाहिए। तो I hope कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा। आज का वीडियो में आप लोगों को कुछ अच्छा जानकारी मिला है, कुछ सीखने को मिला है। और भी कुछ पूछना है तो इंस्टाग्राम में जाके फॉलो कीजिए, वहाँ पे जाके आप हमसे सवाल कर सकते हो, उसका भी जवाब देंगे इंशाअल्लाह। तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में अगला स्टॉपेज लेके। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, बाय।